हेलो फ्रेंड्स, हमारे YouTube channel new job update में आपका फिर से स्वागत है। फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि एस ई सी आर बिलासपुर का जो apprentice form भरा रहा है उसको आप अप्रेंटिसशिप पोर्टल पे जाकर कैसे भर सकते हैं, तो वो मैं आपको step by step बताऊंगा। और ये भी बताऊंगा कि जो न्यू न्यू पोर्टल पे किस तरह से अप्लाई करना है और जो पुराने वाले पोर्टल पे जो स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन कर चुके हैं, क्या उनको इस रजिस इस न्यू पोर्टल पे रजिस्ट्रेशन करना है या पुराने जो रजिस्ट्रेशन का जो दिया गया था पोर्टल से, वो पुराने रजिस्ट्रेशन पोर्टल से आप लॉगिन कर पाएंगे इस पे, तो वो सारा डिटेल मैं आपको बताऊंगा। यदि आप हमारे चैनल पे न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों को शेयर करें। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आप न्यू अप्रेंटिसशिप पोर्टल पे जाके वहाँ पे एक थ्री डॉट लाइन है राइट साइड साइड में, वहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। उसके बाद आपको अप्रेंटिसशिप अपॉर्चुनिटी पे क्लिक करना है। यहाँ पे यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको नेक्स्ट विंडो में में जा ले जाया जाएगा। यहाँ पे आप सिंपली यहाँ देख पा रहे होंगे कि सर्च बॉक्स है इसमें, तो आप यहाँ पे सर्च लोकेशन पे क्लिक करेंगे। सर्च लोकेशन में सिंपली बिलासपुर टाइप करेंगे, बिलासपुर। उसके बाद यहाँ पे सर्च कर देंगे। सर्च करने के बाद आपको कुछ इस टाइप से 42 अपॉर्चुनिटी यहाँ पे शो करेगा। यहाँ पे पहला में जो लिस्ट में आया है welder gas, senior divisional personnel officer, south east central railway Bilaspur. यहाँ पे है अप्लाई और यहाँ पे व्यू, तो आप यहाँ से भी अप्लाई कर पाएंगे। लेकिन आपको फ्रेंड्स सबसे पहले चेक करना है कि वो आप पूरा डिटेल के साथ, तो वो आप व्यू के व्यू पे जाएंगे, उसके बाद वहाँ से आप अप्लाई कर पाएंगे। और भी इसमें सिर्फ अभी शो कर रहा है वेल्डर, और आगे का जो ट्रेड फिटर, इलेक्ट्रीशियन वगैरह जितना भी ट्रेड है वो आपको नीचे जाने के बाद को दिखेगा। जैसे कि स्टार्ट हो गया, देखिए फ्रेंड, ये वायरमैन का है, रेलवे बिलासपुर, यहाँ पे अप्लाई है। आगे है सीट मेटल वर्कर, अगला जो है mechanic refrigeration and air condition, अगला है प्लम्बर। तो इस टाइप से आप जो भी जिस भी ट्रेड से आईटीआई किए हैं, उस ट्रेड पे जाके, जैसे कि ये फीटर है, फीटर पे जाके आप फ्रेंड यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे। पहले व्यू पे जाना है, उसके बाद अप्लाई करना है। तो चलिए फ्रेंड्स, एक कोई ट्रेड पर जाके अप्लाई करके आपको दिखाते हैं। तो जैसा कि हम मैं ट्रेड सेलेक्ट किया हूँ वेल्डर, तो वेल्डर पे जाके व्यू पे यहाँ पे क्लिक करेंगे। व्यू पे क्लिक करने के बाद कुछ इस टाइप का इंटरफेस आपको दिखाई देगा। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे अप्लाई फॉर दिस अपॉर्चुनिटी, तो यहीं पे क्लिक करने के बाद आपको वहाँ पे आगे लॉगिन करने के लिए बोलेगा। तो सबसे पहले डिटेल चेक कर लेते हैं। Welder gas and electric Bilaspur Chhattisgarh. आगे है डिस्क्रिप्शन में है establishment detail, senior divisional personnel office south east central railway Bilaspur. Establishment code जो है यहाँ पे दिया गया है और इस्टेब्लिशमेंट स्ट्रेंथ जो है यहाँ दिया गया है। वर्किंग डे जो रहेगा वो सिक्स डे रहेगा ट्रेनिंग पीरियड में। आगे है लोकेशन। लोकेशन में DRM office complex near railway station Bilaspur और district Bilaspur Chhattisgarh, pin code जो है यहाँ पे दिया गया है। आगे है क्वालिफिकेशन, एट के बाद भी आईटीआई किए होते रहते हैं, इसलिए एट भी यहाँ दिया गया है। जैसे कि कोर्स नेम, ये ट्रेड में सेलेक्ट किया वेल्डर, तो वेल्डर यहाँ आया, एनएपीएस तो यस। और जो ट्रेनिंग पीरियड इसमें दिखाया गया है, ट्रेनिंग ब्लॉक्स, तो बेसिक ट्रेनिंग ड्यूरेशन रहेगा बारह मंथ का रहेगा, टोटल चार पाँच सौ बीस घंटे का रहेगा। और जैसा कि आप देख पा रहे हैं अपॉर्चुनिटी नेम में वेल्डर है, टोटल जो ओपनिंग है यानी सीट जो टोटल है यहाँ चालीस को दिखा रहा है। और जैसे कि आप नोटिफिकेशन में भी देख पाएंगे, जैसे कि आप देख पा रहे हैं फ्रेंड्स, ये साउथ ईस्ट सेंट्रल रेलवे का नोटिफिकेशन है। इसमें ट्रेड वाइज जो सीट दिया गया है, मैं वहाँ पे फॉर्म में भर रहा था वेल्डर, तो यहाँ पे वेल्डर में भी यहाँ पे चालीस सीट दिखाया जा रहा है और अप्रेंटिस पोर्टल पे भी चालीस सीट सीट ही दिखाया जा रहा है। सभी जो ये ट्रेड वाइज है फ्रेंड, आपको अप्रेंटिस पोर्टल पे जो जितना जितना सीट है उतना ही सीट वहाँ पे भी आपको दिखाया। और इस ट्रेनिंग पीरियड में जो स्टिपेंड दिया जाएगा वो सात हज़ार से लेकर दस हज़ार। तो मैं अभी बता दूं फ्रेंड, रायपुर रायपुर और बिलासपुर बिलासपुर में जो मंथली दिया जा रहा है वो सात आठ हज़ार नौ सौ आठ हज़ार नौ सौ तिरानवे रुपया भी आता है कोई कोई मंथ, और जो अभी चार महीने से दिया जा रहा है नौ हज़ार सत्ताईस रुपया भी जो अप्रेंटिस कर रहे हैं उन्हें दो हज़ार उन्नीस बीस के बैच के स्टूडेंट उनको नौ हज़ार सत्ताईस रुपया आ रहा है और किसी किसी मंथ आठ हज़ार सात सौ तिरानवे रुपया भी खाते में आ रहा है। तो चलिए फ्रेंड्स, ये फॉर्म को आगे अप्लाई करते हैं। तो अप्लाई करने के लिए आपको फिर से अप्लाई फॉर दिस अपॉर्चुनिटी पे क्लिक करना होगा। यहाँ पे तो क्लिक करते हैं, आपको कुछ इस टाइप का इंटरफेस खुलेगा। इसमें आपको लॉगिन करने के लिए बताया जाएगा। तो आप ओके पे क्लिक करेंगे तो वो आपको ईमेल आईडी और इंटर पासवर्ड मांगेगा। तो यहाँ पे आप ईमेल आईडी दे और पासवर्ड बनाए हैं। अगर आप न्यू अप्रेंटिस पोर्टल पे रजिस्ट्रेशन किए हैं तो आप यहाँ पे दे ईमेल आईडी और पासवर्ड देकर लॉगिन कर सकते हैं। और जो स्टूडेंट पुराने पोर्टल पे रजिस्ट्रेशन किए हुए हैं, उनको रजिस्ट्रेशन मिला मिला हुआ है टेन डिजिट का, तो उनको इस पोर्टल पे रजिस्ट्रेशन नहीं करना है। उनको बस सिंपली यहाँ पे जाना है, पुराने वाले पोर्टल पे जो रजिस्ट ईमेल आईडी दिया गया था वो यहाँ पे ईमेल आईडी भर देना है। उसके बाद नीचे जाकर यहाँ पे फॉरगेट करना है। उस ईमेल आईडी को डालने के बाद फॉरगेट करना है। फॉरगेट करने के बाद आपको आएगा सिंपली एक ईमेल आएगा उस ईमेल पे, और उस पे जो है एक लिंक दिया रहेगा। लिंक को क्लिक करने पर आपको पासवर्ड क्रिएट करने का ऑप्शन देगा। पासवर्ड क्रिएट करने के बाद आपको लॉगिन करने के बाद उसमें जो है डिटेल भरने को कहा जाएगा। उसके बाद पूरा डिटेल भरने के बाद बैंक पासबुक, खाता नंबर, आईएफएससी कोड वगैरह पूरा डिटेल भरने के बाद आप अप्लाई कर पाएंगे कोई भी अप्रेंटिस के लिए। तो चलिए फ्रेंड, इस, इसको लॉगिन करके मैं आपको दिखाता हूँ। तो आगे लॉगिन, लॉगिन करने के बाद जब आप लॉगिन करेंगे तो आपको कुछ इस टाइप का इंटरफेस दिखाई देगा और यहाँ पे आपका जो भी नाम है वहाँ यहाँ, यहाँ पे शो करेगा और आपका यहाँ पे फ़ोटो शो करेगा। उसके बाद आपको सिंपली यहाँ पे अप्लाई फॉर दिस अपॉर्चुनिटी पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको न्यू विंडो खुलेगा। उसको, उसके बाद न्यू विंडो में सेलेक्ट प्रीफर्ड लोकेशन शो करेगा। इस पे आप एनी लोकेशन पे यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद आपको कुछ इस टाइप का इंटरफेस शो करेगा, DRM office complex near railway station. उसके बाद यहाँ पे ओके कर देना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद उसके बाद आपको ओके पे क्लिक करना है। ओके पे क्लिक करने के बाद आपको।
कुछ नहीं करना है, ओके कर, करते ही आपका जो फॉर्म है वो फाइनली अप्लाई हो जाएगा सक्सेसफुल। और आपका डेट यहाँ दिया रहेगा और डिस्क्रिप्शन में आपका डिटेल दिया रहेगा और आपका कौन-कौन से कंपनी में अप्लाई किए हैं फॉर्म और ये सारा डिटेल आप डैशबोर्ड में जाके आप पूरा डिटेल चेक कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स, बस इस वीडियो में इतना ही। यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, अपने दोस्तों को शेयर करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।